हेलो फ्रेंड्स, कैसी हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और ये देखिए फ्रेंड्स, अभी सुबह का टाइम हो रहा है और सुबह सुबह इतना ज़्यादा कोहरा, इतना ज़्यादा मौसम ख़राब था। सुबह के आठ बज रहे लग ही नहीं रहा है कि अभी इतना ज़्यादा मतलब एक घर से दूसरा घर तो दिख ही नहीं रहा था और सुबह तो कुछ भी नहीं दिख रहा था, अभी फिर भी दिखने लगा है। और हम लोग तो सुबह ही उठ गए थे, लेकिन ना बिस्तर से बिल्कुल भी उठने का मन नहीं कर रहा था क्योंकि
मैं ना रात में यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को ऐसे ही छोड़ दी। बारिश हुई, पूरा छत गीला है कोहरे की वजह से। और <coughs> मेरा चप्पल वगैरह भी देखिए वाला भीज, ये वाला मैं घर में पहनती थी ना, ये वाला चप्पल, ये पूरा गीला हो गया है। अब इसको यहीं पे रहने देती हूँ, धूप आएगा तो सूखेगा, पर धूप आने का कोई चांस नहीं है। यहाँ पे मैं कपड़े वगैरह धोती हूँ ना छत के ऊपर, ये देखिए पूरा ना ये गीला हो गया है। मेरे तो गले की हालत ही ख़राब है, मैं बात कर रही हूँ ना तो पूरा गला दर्द कर रहा है। और आज मैं बच्चों को स्कूल भेजी ही नहीं, ऐसा मौसम देख के अब खुद मेरी आँखें नहीं खुली तो मैं बच्चों को कैसे उठाती। और पता है पहले नौ बजे था स्कूल का टाइमिंग, तो घर से दस पंद्रह मिनट पहले निकलते थे। अभी मतलब कि साढ़े सात बजे घर से निकलना है, तब जाके वो आठ बज के पचास मिनट में पहुँचेंगे। तो फ्रेंड्स साढ़े सात बजे बच्चों को स्कूल, इतना ठंड में तबीयत मुझे नहीं ख़राब करवानी है बच्चों की, क्योंकि मेरी ऑलरेडी बच्चों ख़राब है और बच्चों की अगर हो जाएगी ना फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। मेरे इतने ज़्यादा दवाई में पैसे खर्च हुए, तब जाके अभी ना मैं मैं तो सबसे पहले नहीं है काढ़ा पीना है, सब कुछ मैंने सब कुछ पी के देखा, अभी भी पी रही हूँ। अभी भी मैं काढ़ा डेली तीन टाइम पीती हूँ काढ़ा, तब जाके मुझे आराम हुआ है। और दवाई वगैरह मैंने छोड़ दिया क्योंकि वो वो और ज़्यादा ना मेरा बढ़ा देता है, पता नहीं क्यों। उसके बाद मैं काढ़ा से मेरा ठीक है, मैं रात भर खांसी नहीं हूँ, लेकिन हाँ गला दर्द है और पूरा जो है ना फेफड़े वगैरह ये सब दर्द, मुझे ना दो दिन पहले से दर्द है, क्योंकि उधर मैं रात भर खांसी हुई थी तो मैं उस टाइम ना दवा खाती थी, टैबलेट भी ये लेके आए थे सर्दी खांसी का, और सिरप भी पूरा मैंने ख़त्म कर दिया, दो दो सिरप, कुछ ही फ़ायदा नहीं हुआ मेरा ना। मैं मैं पहले ही बताई होगी, मुझे जो घर का काढ़ा रहता है ना वो बहुत जल्दी सूट करता है।
अभी मेरा काढ़ा से बहुत आराम हुआ है। आज रात भर नहीं खांसी, लेकिन सुबह जैसे उठी ना थोड़ा थोड़ा खांसी आ रहा था। सर्दी जुकाम नहीं है। और मुझे लग रहा है कि अब ठंड ख़त्म हो गई, अब ठंड ख़त्म हो गई। ठंड ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। अब जो कि फरवरी आ गया है।
यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं नीचे आ गई हूँ। मैं सोच रही हूँ कि अब धीरे धीरे अपने घर का काम भी करना स्टार्ट कर देती हूँ। और बस मैंने अपने घर में कुछ भी काम नहीं किया है, अभी बस झाड़ू लगाया है मैंने और सारी चीज़ों को समेटा नहीं है, क्योंकि मैं सुबह उठती हूँ ना तो घर ऐसे ही रहता है, लेकिन झाड़ू लगा देती हूँ, मैं निकाल देती हूँ। यहाँ पर ना आपको मैं दिखाने जा रही थी ये जो अयांश का नया कारनामा इसने किया है, ये पेंसिल से। पता है फ्रेंड्स, इसको ना हम लोग कभी पेंसिल कलर कभी इसके हाथ हम लोग नहीं देते। नीचे में कुछ भी नहीं रखती हूँ, हमेशा बहुत ऊंचाई पे रखती हूँ। लेकिन जब भी कभी जैसे बच्चे आसी आदित्य पढ़ाई कर रहे हैं और मिस्टेक से अगर उसके हाथ मतलब नीचे रह गया जहाँ पे वो पढ़ाई कर रहे थे, तुरंत अयांश लेता है और दीवार पे लिखना स्टार्ट कर देता है। तो अब मैं ये जब तक इसकी समझदारी नहीं होगी, जब तक ये बड़ा नहीं होगा ना, तब तक मेरा घर ऐसे ही ही रहेगा। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मेरा घर का कितना ज़्यादा बुरा हाल हो गया है। कुछ दिन से तबीयत ठीक नहीं लग रही थी ना, तो कपड़े मैं उठा के ला रही थी धुले हुए और ऐसे ही रख दिया करती थी। तो बस ये तो कल ही के कपड़े हैं जो कि एक दिन मतलब रात में बारिश हुई थी और उससे पहले एक टाइम तक सुबह मतलब एक दो बजे तक धूप थी, एक दो बजे के बाद ही मौसम ख़राब हुआ हमारे यहाँ का। तो कपड़े मेरे सूख गए थे तो यहीं पे मैं ला के रखी हुई हूँ। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं ना अभी कुछ मतलब मेरा घर में कुछ अभी ऐसे ही बिखरा है और अभी बच्चे जस्ट अभी उठे हैं कुछ देर पहले। तो बस यहाँ पे मैं कपड़े समेट के पहले मैं रख देती हूँ, नहीं तो फिर वही ना कि डेली कपड़े निकलते हैं विंटर में और ज़्यादा ही कपड़े रहते हैं, तो इसी वजह से। और यहाँ पर मैं आप सभी को दिखा रही थी कि मैं मुझे ना आसी के पर्स में जो छोटा सा उसका पर्स था उसमें मुझे वो मिला, एक चुटकुले करके नहीं रहता है खाने वाला, आ, बहुत अच्छा लगता है वो, उसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। तो दो पैकेट था तो मैंने एक पैकेट ऐसे ही आ, जैसे कपड़े फोल्ड करने में बहुत बोरिंग लगता है ना, तो फिर एक मैं खा रही हूँ और एक रख दे रही हूँ। इस तरह से मेरा सारा काम भी हो जा रहा है। बहुत अच्छा था, खट्टा मीठा नमकीन इस तरह का फ्लेवर था। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे कपड़ों को फोल्ड कर दिया है। अब इनको मैं जगह पे रख देती हूँ। इस वाले कमरे में मैं आदित्य आसी के कपड़े रखती हूँ और मैं अपना और अयांश का और अपने हस्बैंड का अपने कमरे में रखती हूँ। और यहाँ पर इस कमरे में सिर्फ एक यही रहता है और बुक वगैरह ही रहता है, ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे नहीं रहती है। और उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये जो बेडशीट है ये मैंने कल ही लगाया था, तो इसको मैं चेंज नहीं करूँगी। और ये बेडशीट बहुत अच्छा है, ये विंटर के लिए ही स्पेशल है। इसको हम समर में इस बेडशीट को नहीं बिछा सकते क्योंकि ये वार्म बेडशीट है।
ये बहुत गर, मतलब कि ये गर्म रखता है तो ये अच्छा है। इसे मैं विंटर में ही सिर्फ बिछाती हूँ, क्योंकि गर्मी में अगर बिछाऊँगी तो बहुत गर्मी लगेगी। यहाँ पर देखिए अयांश भी मेरे साथ साथ सारे काम कर रहा है। ये अपने टोपी को खोल के फेंक दिया है और देखिए इसके बाल कैसे लग रहे हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अयांश ने ना विंडो खोल दिया था, फिर ना विंडो का दरवाज़ा खोला, इतना तेज़ हवा आने लगा, बहुत तेज़। तो फिर मैं उसको सबसे पहले बंद की और उसके बाद देखिए मैंने इस बेडशीट को ठीक कर दिया। और इसके कवर मैं ना कल जल्दबाजी में मुझे मिल नहीं रहे थे तकिया के कवर, तो फिर ना मैं उसको ही रहने दी थी और आज मुझे मैं अभी लाई हूँ खोज के, तो फिर अभी इसको मैं लगा दे रही हूँ, क्योंकि ना बेडशीट का बिना मैचिंग का कवर रहता है ना तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और ये मेरा पूरा घर ना वाइट कलर है, तो वाइट कलर हम लोग वो नहीं करवाए हैं, कलर नहीं करवाए हैं, बस पुट्टी पर ही हम लोग प्राइमर करवा दिए थे वाइट कलर, और इसलिए इतना घर ये गंदा हो गया है। मतलब कि कहीं भी छूते हैं तो ऐसे गंदा हो जाता है। अभी देखिए फ्रेंड्स, अभी ये सूरज ढला है अभी अभी और इवनिंग का टाइम है, लेकिन आसपास बहुत ज़्यादा अंधेरा दिखता है यहाँ पर। और उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, अभी आदित्य और मेरा भाई छोटा वाला, ये लोग आए थे, आ, मतलब कहीं घूमने फिरने गए थे यहीं चौक में, तो फिर वहाँ से देखिए कुछ कुछ चीज़ें लेकर आए हैं और खा पी के भी ये लोग आए थे। और हम लोग ना आज लेट से ही लंच किए थे, तो आज मेरा घर में खाना नहीं बनेगा और ये लोग भी खा पी के बाहर से ही आए हैं। ये लोग दिन भर घूम ही रहे हैं, तो फिर मेरा आज दिन भर सूट में मैंने कुछ भी व्लॉग नहीं बनाया, एक ही बार अब मैं बना रही हूँ। अयांश को मैं नहीं जाने दी बाहर क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड है और मतलब बच्चों का है कि ये भी ये, इसको भी ले जाने के लिए ये लोग रेडी थे, पर मैंने कहा कि नहीं छोटा बच्चा है, जल्दी ठंड लग जाएगी, इस वजह से इसको रहने दो। घर में ना पता नहीं चलता है ठंड का, लेकिन जैसे घर से गेट से बाहर निकलते हैं ना वैसी हवा, ठंडी हवा बहुत लगती है। और हम लोग अभी ना यहाँ पे दिन भर आज हम लोग आग ही तापे हैं और ऐसे ही टाइम पास हुआ है हम लोग का। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, अभी ना मैं यहाँ पर चटनी बना रही हूँ, मिर्च, धनिया पत्ता, टमाटर और इसे मैंने इमली भी डाला है थोड़ा सा। तो बस अभी मैं इसमें चटनी बना देती हूँ। इसमें मैंने लहसुन अदरक सब चीज़ डाल के और इसको देखिए बहुत अच्छी सी एक चटनी बन जाती है, बहुत स्वादिष्ट लगती है। उसके बाद यहाँ पर मैं ना आलू बॉईल की थी पहले ही, इसकी मैं आलू की टिक्की बना रही हूँ। कोई घर में खाना खाने के लिए रेडी नहीं है और अभी हम लोग लेट से ही खाना खाए थे, साढ़े तीन बजे लंच किए थे, तो किसी को भूख नहीं लगा है और बैठे बैठे सिर्फ आग ताप रहे थे तो किसी को बिल्कुल भी भूख नहीं लगा है। जैसे कभी कहीं आने जाने काम करने से भूख लगती है, बैठे बैठे तो उतना पता ही नहीं चल रहा है। तो मैं सोची कुछ हल्का बना देती हूँ क्योंकि मुझे खाना नहीं है। आदित्य उधर से बाहर से खा के आया है, तो बस आ, मैं आसी के लिए बना दे रही हूँ और मैं थोड़ा बहुत खाऊँगी तो ठीक है, नहीं तो तीन ही मैं ले रही हूँ और एक अपने हस्बैंड के लिए। बर्गर यहाँ पे मैं बना रही हूँ। जितनी चीज़ें मेरे घर पर थी अभी अवेलेबल उतनी चीज़ों से मैं बर्गर बना रही हूँ। और उसके बाद यहाँ पे ना मेरा सारा काम ख़त्म हो गया था। और जैसे कि घर में कोई आता है ना फ्रेंड्स तो हम लोग बिज़ी हो जाते हैं कुछ कुछ बातों, बातें में खो जाते हैं और फिर कुछ करने का मन नहीं करता है। और मतलब कि मेरे घर में तो आपने जैसे पिछला वीडियो में देखा तो फ़र्स्ट टाइम ही आया था मेरा छोटा भाई। तो फिर हम लोग उसी के साथ बात करने में और इसीलिए इतना ज़्यादा मेरा व्लॉग नहीं आ रहा है और मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी तो अब मेरी तबीयत ठीक हुई है जाकर। तो फिर ना ऐसा होता है कि बस मैं घर का बहुत इमरजेंसी वाला ही काम करती थी, जैसे खाना पीना, बच्चों को देना और मौसम भी ठीक नहीं था तो अभी हो गया है मौसम ठीक। और पता है फ्रेंड्स, मेरी तबीयत ख़राब होती है ना तो मेरा घर का सारा काम रुक जाता है। क्योंकि मैं ही करने वाली हूँ, घर ऐसा बिखरा, बिखर जाता है कि मैं क्या बताऊँ। और आप सभी बताइए, क्या गंदे घर में और इधर उधर बिखरा हुआ सामान रहता है तो व्लॉग बनाने का मन करता है क्या? नहीं मन करता है, मेरा तो बिल्कुल मन नहीं करता है। और जब तक मैं बिल्कुल फ्रेश ना हो जाऊँ, मेरा मन ठीक ना रहे, तब तक मेरा कुछ काम करने का मतलब व्लॉग भी बनाने का मन नहीं करता। मैं सोचती कि ऐसे ही सब लोग देखेंगे तो फिर वही ना कि फिर बहुत लोग बोल देते हैं कमेंट के ज़रिए कि कैसे रखती हो, क्या करती हो, फिर गलत गलत कमेंट आते हैं तो मतलब मुझे ठीक नहीं लगता है। तो फिर इसी वजह से ना मेरा अभी देखिए चार दिन हो गए हैं, तीन चार दिन व्लॉग नहीं गया है, क्योंकि अब इंसान ठीक ही नहीं रहेगा तो कैसे व्लॉग बनाएगा। और आप सब मेरे बहुत अच्छे से सब्सक्राइबर है जो मुझे समझते हैं अच्छे से। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं गर्मा गर्म चाय बना रही हूँ। मेरे घर में ना बहुत बार अभी चाय बन रहा है। आ, मैं अपने लिए नहीं बना रही हूँ क्योंकि मैं ज़्यादा जल्दी ना चाय पीती नहीं हूँ, बहुत कम चाय पीती हूँ। और किसी के साथ मुझे खाना रहता है तो तभी मैं अपने लिए चाय बनाती हूँ। अभी मैंने सिर्फ दो लोगों के लिए बनाया है, अपने हस्बैंड के लिए और अपने भाई के लिए। और फ्रेंड्स, मैं पिछले वीडियो में आप सभी के कमेंट देख रही थी, आप सभी इतने प्यारे प्यारे कमेंट थे, इतने अच्छे अच्छे कमेंट थे मेरे लिए, इतने अच्छे आपने घरेलू उपाय बताए, वो सब मैंने करके देखा है। और आपसे, आपको ना दिल से धन्यवाद, आप मेरे लिए इतना अच्छा सोचते हो। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को यहीं पर मैं एंड करती हूँ। Bye bye.